गाइस, स्वागत है आपका अपने YouTube channel study with aman cool में। आज हम director of education G N city of Delhi की जो प्रैक्टिस पेपर वन यानी sample paper जो आपका आ, लाए हैं क्लास नाइन्थ के लिए, सब्जेक्ट आपका मैथ्स है। ये हम हिंदी मीडियम और इंग्लिश मीडियम दोनों में करेंगे। अब आपका जो पूरा जो पेपर होगा, एग्ज़ाम होगा एट दिसंबर को मैथ्स का, उसी पर आ, उसका एक सैंपल दे रखा है आपको कि कैसा पेपर आपका आएगा। सेम ऐसे क्वेश्चन नहीं आएंगे पर पैटर्न यही होगा, आपको ये देखना है। तो आप इन क्वेश्चंस को सॉल्व कर लेंगे तो आप सारे क्वेश्चन इजीली पेपर में कर पाएंगे। एंड मैं गारंटी देती हूँ कि आपके इसी पर बेस्ड कुछ क्वेश्चन आएंगे, तो आप अच्छे से इसे सॉल्व कर लें। एक बार वीडियो देख लें तो आप दोबारा देख लेंगे कि आपको हर क्वेश्चन एकदम रटा हो जाए, एकदम अच्छे से याद हो जाए। और ज़्यादा से ज़्यादा प्रैक्टिस ज़रूर करें। तो नाइन्टी मिनट्स का आपका पेपर होगा, फोर्टी मार्क्स का। अब इसमें जो इंस्ट्रक्शन है वो अलग है। आपको फिर पचास क्वेश्चन दिए जाएंगे जिसमें आपको तीन खंड दे रखे हैं। पहले खंड में आपको ट्वेंटी क्वेश्चन दे रहे हैं, आपको सिक्सटी ही करने हैं। दूसरे में भी आपको ट्वेंटी दे रखे हैं, आपको सिक्सटी करने हैं। तीसरे में टेन दे रखे हैं, आपको एट करने हैं। अब कितने हो गए ये टोटल फोर्टी हो गए। फोर्टी क्वेश्चन का जो है आपको करने हैं। अब हर क्वेश्चन जो है बाकी पेपर में आप देखिए zero point eight zero marks का था, बट अब यहाँ पे हर क्वेश्चन वन मार्क का है। और हर क्वेश्चन के आगे चार विकल्प दे रखे हैं आपको, आपको नेगेटिव मार्किंग नहीं दे रखी, तो ये सब बता रखा है। तो आप देखिए फर्स्ट क्वेश्चन जो दे रखा है, क्वेश्चन नंबर वन, एक प्रतिवर्ती कोण यानी एक रिफ्लेक्स एंगल कितने होता है वो जिसका कोण एक सौ अस्सी से अधिक हो और तीन सौ साठ से कम होता है। इसमें आपका C option more than one eighty and less than three sixty. Second question है, ऐसी बहुत ईजी ईजी है। एक त्रिभुज की भुजा आपको दे रखी है, साइड ऑफ ट्रायंगल रेशो दे रखा है two ratio one ratio three. इसका परिमाप आपको ट्वेंटी फोर दे रखा है। त्रिभुज की सबसे लंबी भुजा बड़ी भुजा ज्ञात की लंबाई होगी। तो आप देखिए इसे कैसे सॉल्व करेंगे। Length of side of triangle यानी ट्रायंगल की जो लेंथ ऑफ उसे हम टू एक्स, एक्स और एक्स, थ्री एक्स ले लेंगे। क्या दे रखा था हमें टू का रेशो वन और रेशो क्या दे रखा था हमें थ्री, तो टू को टू एक्स, वन एक्स को एक्स भी लिख सकते हैं और थ्री एक्स लिख सकते हैं। तीनों को प्लस करेंगे ट्वेंटी फोर के इक्वल होगा। एक्स कितना आ गया हमारा टू एक्स प्लस एक्स करेंगे थ्री एक्स और थ्री एक्स थ्री एक्स हमारा सिक्स एक्स हो जाएगा। Six x is equal to twenty four, x यहाँ मल्टीप्लाई सिक्स के साथ मल्टीप्लाई है, यहाँ पर ये सिक्स डिवाइड में चल जाएगा, एक्स की वैल्यू फोर आ जाएगी। एक्स फोर आ गया तो आप देखिए फोर को टू से मल्टीप्लाई करेंगे हमारा आ जाएगा एट, फोर को प्लस में फोर हो जाएगा और फोर को थ्री से मल्टीप्लाई करेंगे तो ट्वेल्व, तो लॉन्गेस्ट साइड हमारी ट्वेल्व हो जाएगी।
तो इसमें भी आपका सी ऑप्शन जो है करेक्ट हो जाएगा। हम एकदम इसके साथ साथ सॉल्व करते हुए देखेंगे। एक परिमेय और तथा अपरिमेय संख्या का गुणनफल, यानी एक रेशनल नंबर और एक इरेशनल नंबर, तो कभी कभार वो रेशनल भी हो जाता है, कभी वो इरेशनल भी हो जाता है। इसमें आपका डी ऑप्शन जो है करेक्ट हो जाएगा, कभी परिमेय तथा कभी अपरिमेय। फोर्थ क्वेश्चन है, अगर दो पूरक कोण यानी दो कॉम्प्लीमेंट्री एंगल दे रखे हैं, टेन का रेशियो एट में, तो उसके एंगल्स कैसे होंगे? तो टेन के रेशियो एट में दे रखे हैं तो एंगल को हम टेन एक्स और एट एक्स लेंगे। According to the question ten x plus eight x करेंगे, कॉम्प्लीमेंट्री एंगल नाइन्टी डिग्री के इक्वल होते हैं, तो ten x plus eight x eighteen x और एट नाइनटीन को एटीन से डिवाइड करेंगे तो हमारा फाइव आ जाएगा, एक्स की वैल्यू फाइव आ जाएगी। तो एंगल कितने हो जाएंगे, फाइव को टेन से मल्टीप्लाई करेंगे फिफ्टी और फाइव को एट से मल्टीप्लाई करेंगे फोर्टी। तो याद हो आपने, अगर आपने वर्कशीट करी है असेसमेंट वर्कशीट, तो आपको ये क्वेश्चन तो याद ही होगा, हमने ये क्वेश्चन भी सॉल्व करा था, तो इसमें आपका ए ऑप्शन जो है करेक्ट हो जाएगा। Which of the following is irrational. तो अब देखिए रूट एटी वन को हम नाइन लिख सकते हैं और इसे भी हम रूट फोर, इसे फोर अपॉन में थ्री लिख सकते हैं, ये हमारा टू अपॉन में थ्री हो जाएगा। बट आप देखिए रूट फाइव को हम कुछ नहीं कर सकते, तो इसमें आपका रूट फाइव जो है वो इरेशनल नंबर है। क्वेश्चन नंबर सिक्स है, which of the following is not a criteria for congruency. तो अब देखिए एस ए एस पढ़ा है, ए एस ए पढ़ा है, एस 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 पढ़ा है, पर एस एस ए नहीं पढ़ा, तो इसमें आपका सी ऑप्शन जो है करेक्ट हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर सेवन है, आपको दो साइड दे रखी है ट्रायंगल की, एटीन एंड टेन, और उसका परिमाप दे रखा है, यानी आपको तीसरी साइड निकालनी है और त्रिभुज का क्षेत्रफल क्या होगा हेरॉन्स फार्मूला से निकालना है। तो आप देखिए फोर्टी टू माइनस एटीन करेंगे तो आ, और माइनस में टेन करेंगे तो हमारा फोर्टीन सेंटीमीटर आएगा। तो थर्ड साइड तो हमारी फोर्टीन सेंटीमीटर आएगी। अब फोर्टी टू का सेमी पेरीमीटर निकालेंगे तो ट्वेंटी वन आ जाएगा। एरिया निकालेंगे twenty one, twenty one S, twenty one minus eighteen, twenty one minus ten और ट्वेंटी वन माइनस फोर्टीन। तो हम इसे सॉल्व करेंगे तो twenty one root eleven centimetre का स्क्वायर हमारा आंसर आ जाएगा, जो कि आपका बी ऑप्शन है। तो आप इस पर बी पे टिक कर लेंगे। क्वेश्चन नंबर एट है जो ए बी सी है पी क्यू आर के इक्वल है। आप देखिए A B C P Q R के इक्वल है, ए बी सी हमने इसे नाम दे दिया और ये हमारा P Q R. A A C जो है इसमें आप ए सी जो है वो, वो हमारी ए बी के इक्वल है, यानी ये दोनों लाइन इक्वल है, और एंगल सी जो है वो एंगल पी के इक्वल है और एंगल बी जो है वो एंगल क्यू के इक्वल है। तो आप देखिए दोनों ट्रायंगल क्या होंगे, आइसोसेल होंगे पर कॉन्ग्रुएंट नहीं होंगे, क्योंकि कॉन्ग्रुएंसी नहीं शो कर रहे। तो इसमें आपका, इसमें दो एंगल इक्वल है, इसमें दो साइड इक्वल है, तो ये दोनों आइसोसेल ट्रायंगल है बट ये कॉन्ग्रुएंस नहीं है। तो इसमें आपका ए ऑप्शन जो है समद्विबाहु लेकिन सर्वांगसम नहीं, करेक्ट हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर नाइन्थ है, zero point thirty three five पर बार आपको इसे पी अपॉन में क्यू की फॉर्म में लिखना है। तो इसे कैसे करेंगे, हम इक्वेशन में डालेंगे, एक्स को इक्वल रखेंगे जीरो पॉइंट थ्री फाइव बार के। अब दो के ऊपर बार है तो हमने हंड्रेड से मल्टीप्लाई करा, हंड्रेड एक्स हो जाएगा और ये थ्री फाइव रूट पे बार आपका हो जाएगा।
अब फर्स्ट इक्वेशन में से सेकेंड इक्वेशन माइनस करेंगे तो नाइन्टी नाइन एक्स आ जाएगा और ये थर्टी फाइव बचेगा। थर्टी फाइव अपॉन में नाइन्टी नाइन करेंगे तो ये हमारा आंसर हो जाएगा पी अपॉन में क्यू की फॉर्म में। तो अब इसमें ए ऑप्शन जो है करेक्ट हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर टेंथ है तो आपको दे रखा है, यहाँ पे आपको आंकड़ा दे रखा है, आपको इसका परिसर निकालना है यानी रेंज ऑफ डाटा। तो सबसे आप देखिए सबसे हाईएस्ट इसमें जो है नाइन्टी वन है और सबसे लो जो है वो आ, वो सिक्स है। रेंज निकालने के लिए highest value minus lowest value, तो नाइन्टी वन में से सिक्स माइनस करेंगे तो एटी फाइव आ जाएगा। तो इसमें आपका एटी फाइव जो है वो परिसर हो जाएगा। आप इस पर सी पे टिक कर लेंगे। क्वेश्चन नंबर इलेवेंथ है, तो एक्स एक्सिस के आपको दे रखा है एक्स एक्सिस से वो फाइव यूनिट ऊपर होगा तो ये वाई पे होगा, तो वाई हमारा कितना रहा है फाइव पे है, तो फाइव माइनस फाइव करेंगे तो ज़ीरो, यानी इसमें आपका सी ऑप्शन जो है करेक्ट हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्थ है, एक्स थ्री का दे रखा है और वाई की वैल्यू माइनस टू दे रखी है। आपको एक ये समीकरण दे रखा है, इसका हल करके के का मान निकालना है। तो ये आपको समीकरण दे रखी है, ये थ्री दे रखा है, इसकी वैल्यू हमने लिखी, तो आप देखिए के की जो हमारी वैल्यू है वो टू आ जाएगी, तो आप इस पर टू पे टिक कर लेंगे। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर थर्टीन, द बारह, ये बारह बाटा बटन के वर्ग चयन इस प्रकार दिए गए हैं कि वर्ग चयन पंद्रह के संगत वर्ग है। तो क्लास साइज निकालने के लिए ट्वेंटी माइनस फिफ्टीन करेंगे तो हमारा फाइव आ जाएगा। Class corresponding to the class mark is fifteen and is twelve point five, तो हमारा ये सेवनटीन पॉइंट फाइव आंसर आ जाएगा। तो इसमें आपका ए ऑप्शन जो है करेक्ट हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन है, ए बी सी में B C is equal to A B है और एंगल ए बी जो है वो एटी डिग्री का है, तो एंगल ए किसके बराबर होगा? आप देखिए बी सी जो है हमारी ए बी के इक्वल है और एंगल ए हमारा एंगल सी के इक्वल होगा, तो angle A plus B plus C करेंगे तो वन एटी डिग्री के इक्वल होगा। अब एंगल सी को हमने एंगल ए बी मान सकते हैं, तो टू एंगल ए प्लस में बी की वैल्यू थी एटी डिग्री और प्लस में वन एटी, तो एंगल ए ये हमारा इधर जाके इधर माइनस हो जाएगा, वन एटी माइनस एटी करेंगे वन हंड्रेड बचेगा, और एंगल टू है टू से डिवाइड करेंगे तो फिफ्टी आ जाएगा, तो ए की वैल्यू हमारी फिफ्टी हो जाएगी। तो इसमें आपका एंगल ए जो है वो एंगल सी के सी फिफ्टी डिग्री का हो जाएगा, तो आप इस पर सी पे टिक कर लीजिए। जब दो समांतर रेखाओं को एक तिर्यक रेखा काटती है तब तिर्यक रेखा एक तरफ बने आंतरिक कोण होंगे, तो उन दोनों का सम वन एटी डिग्री के इक्वल होगा, तो इसमें आपका पूरक कोण हो जाएगा सप्लीमेंट्री, तो आप इस पर सी पे टिक कर लीजिए। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन, यहाँ पे ग्राफ ऑफ इक्वेशन दे रखी है two x plus five is equal to six, cut the six x axis point, यानी एक्स एक्सिस को ये टू और जीरो पे कट करेंगे तो इसमें आपका सी ऑप्शन सॉरी थ्री और जीरो पे कट करेंगे तो इसमें आपका बी ऑप्शन जो है करेक्ट हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर सेवनटीन है, यहाँ पे दिया गया है ए बी सी सर्वांगसम है ट्रायंगल एफ डी ई की, ए बी पाँच की दे रखी है, एंगल बी फोर्टी डिग्री का और एंगल ए एटी डिग्री का, तो निम्नलिखित में से कौन सा सत्य है?
तो अगर हम इसे ड्रॉ करेंगे तो डी एफ हमारा फाइव सेंटीमीटर का हो जाएगा और एंगल ई हमारा सिक्सटी डिग्री का हो जाएगा। तो आप इसमें बी ऑप्शन पे है टिक कर लेंगे। क्वेश्चन नंबर एटीन है क्लास मार्क। तो क्लास मार्क आपको बता रखा है वर्क वर्क शीट है। तो क्लास मार्क निकालने के लिए वन थर्टी और वन फिफ्टी है, तो one thirty plus one fifty करेंगे और टू से डिवाइड कर देंगे, तो one thirty plus one fifty करेंगे तो हमारा टू एटी आ जाएगा। टू एटी को टू से डिवाइड करेंगे तो वन फोर्टी। तो इसमें आपका सी ऑप्शन जो है करेक्ट हो जाएगा, आप इसमें सी पे टिक कर लेंगे। तो आपको सॉल्यूशन बता रहा है इक्वेशन की कि कौन सा सॉल्यूशन फिट बैठेगा। तो इसमें आप देखिए बी वाला जो है फिट बैठेगा। अगर एक्स को हमने फोर माना तो फोर माइनस टू और वाई को हमने ज़ीरो माना तो इसे हमने वाई की जगह ज़ीरो रख दिया is equal to four. तो फोर माइनस टू करेंगे तो हमारा टू बचेगा। तो इसमें आपका बी ऑप्शन जो है करेक्ट हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी है, in the figure which pair of angle represent interior alternate angle. तो आप देखिए इंटीरियर और अल्टरनेट भी हो। तो आप देखिए इसमें थ्री और सिक्स जो है इंटीरियर भी है और अल्टरनेट भी है, तो इसमें आपका ए ऑप्शन जो है करेक्ट हो जाएगा। सेक्शन बी दे रखे हैं, इसमें आपको टोटल ट्वेंटी क्वेश्चन है, आपको सोलह प्रश्नों को हल करना है। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन है, यदि थर्टी प्लस एक्स का संपूर्ण कोण फोर्टी डिग्री है तो एक्स का मान ज्ञात कीजिए। तो ये भी आपका वर्कशीट का क्वेश्चन है। तो एक्स का मान कितना हो जाएगा, फोर्टी प्लस सेवेंटी करें, फोर्टी प्लस थर्टी करेंगे तो सेवेंटी आ जाएगा। और सप्लीमेंट एंगल क्या होता है, वन वन एटी होता है। वन एटी में से सेवेंटी माइनस करेंगे तो हमारा वन हंड्रेड टेन आ जाएगा। तो इसमें आपका ए ऑप्शन जो है करेक्ट हो जाएगा, आप इसमें ए पे टिक करेंगे। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी टू है, ए बी सी दे रखी है, ए माइनस बी करेंगे तो फोर्टी टू और बी माइनस सी करेंगे तो ट्वेंटी वन। तो measure of angle B, angle B का मेजर करना है आपको। तो आपको पता है एंगल ए निकालने के लिए angle B plus forty two करेंगे, एंगल बी निकालने के लिए बी माइनस सी निकालने के लिए बी माइनस ट्वेंटी वन करेंगे, और A plus B plus C A one eighty degree के इक्वल होता है, यानी बी प्लस फोर्टी टू और ए हमारा ए के इक्वल होगा, बी प्लस बी प्लस हमारा बी तो बी के इक्वल होगा, और एंगल सी हमारा angle B minus twenty one होगा, तो एंड वन ट्वेंटी। तो अब देखिए फोर्टी में टू में से ट्वेंटी वन चला जाएगा, ट्वेंटी वन ही बचेगा, थ्री एंगल बी हो जाएंगे, ट्वेंटी वन इधर चला जाएगा हमारा और ये इससे डिवाइड हो जाएगा और फिर हमारा ये थ्री से डिवाइड हो जाएगा, टोटल जो नंबर आ जाएगा, तो हमारा एंगल बी फिफ्टी थ्री डिग्री का आ जाएगा। तो इसमें आपका सी ऑप्शन जो है फिफ्टी थ्री डिग्री वो करेक्ट हो जाएगा। द वैल्यू ऑफ, अब आपको इसकी वैल्यू निकालनी है। तो आप देखिए इसे निकालना बहुत आसान है। आप देखिए एटी को थ्री से मल्टीप्लाई करेंगे तो हमारा फिफ्टी फोर आ जाएगा, एटीन थ्री सा ए, ए, ए की पावर फोर और ए की पावर थ्री है तो पावर प्लस हो जाती है अगर बेस सेम हो तो। ए की पावर कितनी हो जाएगी सेवन और बी की पावर थ्री है, ए की पावर फाइव है तो बी की पावर कितनी हो जाएगी एट हो जाएगी। तो आप देखिए डी ऑप्शन जो है आपका करेक्ट हो जाएगा, आप इस पर डी पे टिक कर लेंगे। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फोर है, एक फ्रीक्वेंसी डिस्ट्रीब्यूशन है, मिड वैल्यू दे रखी है टेन और विथ दे रखी है क्लास की सिक्स, तो लोअर लिमिट निकालनी है। तो टेन माइनस विथ का हाफ करेंगे तो थ्री आ जाएगा, ट्वेंटी माइनस थ्री करेंगे तो सेवन, तो लोअर लिमिट कितनी हो जाएगी सेवन, और अपर लिमिट वैल्यू क्या है टेन हो जाएगी, तो इसमें आपका सेवन करेक्ट हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फाइव है, एक समद्विबाहु त्रिभुज में यदि शीर्ष कोण आधार कोण के योग का तिगुना हो तो त्रिभुज के शीर्ष कोण का माप क्या होगा। तो देखते हैं, तो वर्टेक्स एंगल जो है वो one of the base angle x and y respectively, तो x plus y plus y करेंगे हम तो वन एटी डिग्री के इक्वल होगा। तो x is equal to two y plus y कर सकते हैं, तो एक्स की वैल्यू कितनी आ जाएगी वन, वन ट्वेंटी डिग्री। तो इसमें आपका बी ऑप्शन जो है करेक्ट हो जाएगा। अब आपको दे रखा है द वैल्यू ऑफ, root four, इसका अब आपको मान निकालना है। तो आप देखते हैं इसका आंसर अब। तो आप देखिए अगर टू की पावर थ्री है तो हम इसे, आ, इसके ऊपर रूट थ्री है तो इसे हम वन अपॉन में थ्री में भी लिख सकते हैं, और इसके ऊपर फोर है तो हम इसे वन अपॉन में फोर भी लिख सकते हैं। अब आप देखिए थ्री से जो है ये थ्री कट जाएगा, बचा हमारा टू की पावर वन अपॉन में फोर, तो ये हमारा टू की पावर वन अपॉन में फोर आंसर हो जाएगा। तो इसमें आपका सी ऑप्शन जो है करेक्ट हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सेवन है, ये आपको फिगर दे रखा है, पी पी क्यू जो है वो पैरेलल है आर एस के, तो आपको एक्स की वैल्यू निकालनी है। तो आप देखिए ये जो पूरा एंगल है वो पूरे इस वाले एंगल के इक्वल होगा। ये हमें वन ट्वेंटी थ्री का दे रखा है, ये फिफ्टी का दे रखा है, तो एक्स की वैल्यू निकाल लिए, फिफ्टी प्लस एक्स करेंगे तो ये वन ट्वेंटी थ्री के इक्वल होगा। Fifty plus x is equal to one twenty three. अब एक्स इज इक्वल टू क्या हो जाएगा, वन ट्वेंटी थ्री माइनस का फिफ्टी, तो हमारे ये आ जाएगा सेवेंटी थ्री। तो ए एक्स की वैल्यू कितनी आ जाएगी सेवेंटी थ्री, तो आप इसमें सेवेंटी थ्री कर लेंगे। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी एट है, यदि एक्स और वाई दो समीकरण दे रखे हैं, इसका धनात्मक हल है, तो आप देखिए अगर एक्स और वाई बहुत दोनों ही पॉजिटिव होंगे, यानी एक्स और वाई दोनों ही पॉजिटिव है, तो ये इस वाली इक्वेशन में कहा पहले चतुर्थांश में लाई करेंगे, तो इसमें आपका फर्स्ट इक्वेशन आ जाएगा, फर्स्ट क्वाड्रेंट सॉरी। तो आपको दे रखी है वैल्यू ऑफ इसकी, तो ये पूरा जो ये लगातार कंटिन्यू हो रहा है इसकी आपको वैल्यू निकालनी है। तो आप देखिए हर बार जब हम करेंगे तो ये रूट टू जो है हमारा ये ऐसे कट हो जाएगा, रूट थ्री फिर इस रूट थ्री से कट हो जाएगा, और रूट फोर जो है हमारा ऐसे अगर हम आगे करें तो रूट फोर से कट हो जाएगा, रूट नाइन हमारा रूट नाइन से कट हो जाएगा, और एट वाला एट से कट हो जाएगा। हर बार माइनस वन और माइनस वन बचेगा हमारा, तो माइनस माइनस कितना हो जाता है प्लस, और साइड कितना हो जाएगा, साइड प्लस का हो जाएगा, तो टू हमारा आंसर हो जाएगा। तो इस पर आप टू पे टिक कर लेंगे। क्वेश्चन नंबर थर्टीन है, आपको दे रखा है आकृति में बी एस सी का माप निकालना है। तो आप देखिए ये दोनों ही ट्रायंगल जो है वह इक्वल है, ये थ्री एक्स दे रखा है, ये टू एक्स, तो आप देखिए थ्री एक्स इक्वल है टू एक्स प्लस ट्वेंटी के, तो ये टू एक्स यहाँ पे प्लस में इधर आके माइनस में जा सकता है, तो थ्री एक्स में से टू एक्स माइनस करेंगे तो एक्स बचेगा, x is equal to twenty degree आ जाएगा।
अब एक्स की वैल्यू ट्वेंटी आ जाएगी, ट्वेंटी को थ्री से मल्टीप्लाई करेंगे तो हमारा सिक्सटी डिग्री आ जाएगा। तो ट्वेंटी इंटू थ्री करेंगे तो सिक्सटी डिग्री। अगर हम इधर भी करें तो ट्वेंटी को टू से करेंगे तो फोर्टी, प्लस में ट्वेंटी करेंगे तो सिक्सटी डिग्री। तो इसमें आपका B option sixty degree correct हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर थर्टी वन है, आप देखिए इन चारों एंगल को प्लस करेंगे, वन ट्वेंटी प्लस में एक्स प्लस में एक्स इज इक्वल प्लस में टेन इज इक्वल टू आपका क्या आ जाएगा, थ्री सिक्सटी डिग्री आ जाएगा। तो एक्स और एक्स करेंगे टू एक्स हो जाएगा, वन ट्वेंटी प्लस में टेन करेंगे तो टू बारह ये वन थर्टी आ जाएगा, इक्वल में हमारा थ्री सिक्सटी हो जाएगा। अब यहाँ पे ये प्लस में इधर आके माइनस हो जाएगा तो टू एक्स इक्वल टू क्या हो जाएगा हमारा, ये टू थर्टी हो जाएगा। अब टू यहाँ पे तो इधर आके डिवाइड हो जाएगा, टू से टू कट जाएगा, वन वन हंड्रेड फिफ्टीन बचेगा। तो एक्स की वैल्यू कितनी आ जाएगी, वन हंड्रेड फिफ्टीन। तो अब इसमें हमारा डी ऑप्शन एक्स की वैल्यू वन हंड्रेड फिफ्टीन डिग्री आ जाएगी। क्वेश्चन नंबर थर्टी टू है, आपको बता रहा है ट्वेंटी से थर्टी के बीच में कितने नंबर है। तो आप देखिए ट्वेंटी फाइव है एक, ट्वेंटी है, थर्टी टू है तीन, और आप देखिए चार, ट्वेंटी चार नंबर है। तो आप देखिए ए ऑप्शन जो है आपका करेक्ट हो जाएगा। आप इस पर ए पे टिक कर लेंगे। यहाँ पे आपको दे रखा है एक root three minus one upon में root three plus one is equal to A minus B root three. तो आपको ए प्लस बी की वैल्यू बतानी है। तो अगर हम रेशनलाइज करें तो two minus root three is equal to A minus B root three हो जाएगा। तो ए की वैल्यू तो वही टू है और बी की वैल्यू वन है, तो ए प्लस बी क्या जाएगा, two plus one is equal to three आ जाएगा। तो इसमें आपका थ्री जो ऑप्शन है वो करेक्ट हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर थर्टी फोर है, एक लीनियर इक्वेशन के सॉल्यूशन दे रखे हैं आपकी, इसकी इक्वेशन क्या हो जाएगी, थ्री थ्री और जीरो जीरो और थ्री माइनस थ्री, तो x plus y is equal to zero इसकी इक्वेशन हो जाएगी। क्वेश्चन नंबर थर्टी फाइव है, एक एक continuous frequency distribution class mark दे रखा है आपको फिफ्टीन और लोअर मीटर लोअर लिमिट थर्टीन है, तो आपको अपर लिमिट बतानी है। तो लोअर लोअर क्लास मार्क जो है फिफ्टीन है और फिफ्टीन प्लस में फिफ्टीन माइनस थर्टीन करेंगे तो हमारा कितना आ जाएगा, फिफ्टीन माइनस थर्टी करेंगे तो टू, फिफ्टीन प्लस टू करेंगे तो हमारा सेवनटीन आ जाएगा। तो इसमें आपका सेवनटीन जो आंसर है वो करेक्ट हो जाएगा। आप इस पर डी पे टिक कर लेंगे। अब इसे आपको पूरा पढ़ना है। अब इसी पर बेस कुछ क्वेश्चन दे रखे हैं। एक टीचर ने स्टूडेंट से लास्ट ईयर के नंबर जानने के लिए रिजल्ट रजिस्टर को चेक करा, आ, तो ये कौन सा डाटा हो जाएगा। तो पहले टीचर ने पूछा, देन उन्होंने ओपन करा रिजल्ट रजिस्टर को, तो ये प्राइमरी और सेकेंडरी डाटा हो जाएगा। तो पहले primary then secondary. Question number thirty seven है, ग्राफ एक्स और वाई का एक आलेख सरल रेखा यानी स्ट्रेट लाइन है, तो वो ऑर्गन से पास हो रहा है, यानी एक्स का भी जीरो से स्ट्रेट लाइन है और इसका भी स्ट्रेट लाइन है, तो ये ऑर्गन को पास करेगी। तो इसमें आपका डी ऑप्शन जो है करेक्ट हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर थर्टी एट है, ये आपको ग्राफ दे रखा है। अब इसमें आप देखिए ये कौन सी इक्वेशन को शो कर रहा है? तो आप देखिए इसमें आ, ये वाले जो सॉल्यूशन है वो eight y minus six x is equal to four वाले सॉल्यूशन को दिखा रहे हैं। तो आप इसे सॉल्व करके देखेंगे ना, वाई की वैल्यू टू रखेंगे एंड एक्स की वैल्यू रखेंगे तो आपका आंसर आ जाएगा। तो क्वेश्चन नंबर थर्टी नाइन है, यहाँ पे आपको x की वैल्यू दे रखी है, x is equal to root five plus two, तो आपको वैल्यू निकालनी है x माइनस वन अपॉन में एक्स। तो वन अपॉन में x is equal to root five minus two है, तो x is equal to ये दे रखी है वैल्यू और वन अपॉन में एक्स तो रूट फाइव माइनस टू। तो अब ये देखिए ब्रैकेट है तो माइनस ब्रैकेट हटाएंगे तो साइड चेंज हो जाएगी, ये प्लस का हो जाएगा। रूट फाइव से रूट फाइव कट जाएगा, टू और टू को प्लस करेंगे तो फोर हमारा आंसर आ जाएगा। तो आप इसमें फोर पे टिक कर लेंगे। क्वेश्चन नंबर फोर्टी जो है आपको एक फिगर दे रखा है, ए और बी को प्लस करेंगे तो आप देखिए ये तो आपका नाइन्टी डिग्री का एंगल है, ए और बी को प्लस करेंगे तो हमारा तब भी नाइन्टी डिग्री आएगा, नाइन्टी नाइन्टी वन एटी बनाएगा, तो इसमें आपका सी ऑप्शन नाइन्टी डिग्री हो जाएगा। सेक्शन डी सी जो है आपका वो केस स्टडी बेस्ड क्वेश्चन है, तो केस स्टडी को पढ़ना है अच्छे से और क्वेश्चंस के आंसर करने हैं। तो एक्स पे वन ए के कोऑर्डिनेट और वाई पे टू है, तो ए के कोऑर्डिनेट क्या हो जाएंगे वन एंड टू, तो इसमें आपका ए ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। कोऑर्डिनेट ऑफ डी, डी के कोऑर्डिनेट आप देखिए तो यहाँ पे डी हमारा डी के कोऑर्डिनेट है फाइव और ज़ीरो, तो डी के कोऑर्डिनेट हमारे फाइव और ज़ीरो हो जाएंगे, तो आप इसमें सी पे टिक कर लेंगे। फिर है एफ के कोऑर्डिनेट बता रहे हैं, तो एफ आप देखिए एफ के कोऑर्डिनेट हमारे एट और थ्री हो जाएंगे, तो एट और थ्री लिख लेंगे। एफ के कोऑर्डिनेट हमारे बी हो जाएंगे F eight and three. Question number forty four है, तो हमें ए अगर हमें एरिया निकालना है तो पार्क का, तो half into two into two into two करेंगे, आ, तो ये हमारा टू से तो टू कट जाएगा, सॉरी डबल टू नहीं लेना, सिंगल टू, तो टू से टू कट जाएगा, हमारा टू बचेगा, तो इसमें आपका स्क्वायर यूनिट में टू हमारा आंसर हो जाएगा। दूसरी केस स्टडी दे रखी है, अब ये जो पूरी केस स्टडी है ये आपकी असेसमेंट वर्कशीट जो आती थी वो आपकी उसमें से भी दे रखी है। तो इसमें आपका सेमी पेरीमीटर ट्रायंगुलर फीट का वन ट्वेंटी फाइव मीटर हो जाएगा। हम ये पूरा सॉल्व कर चुके हैं, आपको याद हो तो। पेरीमीटर फील्ड का टू फिफ्टी आ जाएगा और length of the wire need for wire need के लिए टू फोर्टी सेवन मीटर हो जाएगा। इसमें कोस्ट ऑफ फेंसिंग, फेंसिंग का कोस्ट इसमें four nine four zero rupees आ जाएगा और आ, इसमें खेत का एरिया ऑफ इसमें three seventy five root fifteen metre square आ जाएगा। तो आप देखिए ये आपका पूरा sample paper कंप्लीट होता है और ये पूरी केस स्टडी आपकी जो है वो असेशन वर्कशीट जो आती थी, असेसमेंट वर्कशीट, उसमें से है। तो आप देखिएगा आपको याद आ जाएगा और जिस जिसको याद आ जाएगा वो मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। और इसमें अगर आप इस वीडियो पे कम से कम हज़ार लाइक करवा देंगे बारह बजे तक, तो मैं दूसरा sample paper भी डाल दूँगी, उसमें से भी क्वेश्चंस बहुत आएंगे आपके, तो इसमें हज़ार लाइक आ जानी चाहिए।
अगर आपको अच्छा स्कोर करना है तो जल्दी से जैसी जो बच्चा देखे लाइक ज़रूर करें और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। Thanks for watching video, bye bye guys.